हेलो दोस्तों, आज मैं सीमा पाउडर से आपको गुलाब जामुन बना के दिखाऊंगी। बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनती है। तो seema powder, सीमा पाउडर का गुलाब जामुन तो देखिए कि कितना सॉफ्ट और कितना स्मूथ बना है और कितना अच्छा लग रहा है इसका कलर। खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। मैं हूँ Renuka Dora, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। तो आप इस तरह से गुलाब जामुन अगर बनाना चाहते हो घर में तो मेरे साथ बने रहना पूरा लास्ट तक वीडियो में। चलिए मैं कैसे बनाती हूँ आज मैं आपको दिखाऊंगी। तो सबसे पहले मैं चाशनी बनाऊंगी गुलाब जामुन के लिए। तो एक बर्तन लूँगी और उसमें 700 एम एल की पानी ऐड करूँगी इसमें, और फिर 700 ग्राम चीनी डालूँगी इसमें। और चीनी को डाल के इसको चलाना है। और इसमें इलायची भी डालूँगी, तो इलायची को इस तरह से मैं पीस ली, कूट ली हूँ, इसका पाउडर बना दी। अब देखिए चाशनी खोलने लग गया है और साइड साइड से जहाँ से झाग निकल रहा है इसको निकाल के हम फेंक देंगे। आप इसमें एक थोड़ा सा नींबू निचोड़ सकते हैं ताकि चीनी अच्छी तरह से साफ़ हो जाए। और इस वक्त यहाँ पे आप केसर थोड़ा सा डाल सकते हैं, अगर आपका पास केसर है तो 3-4 दाना केसर का डाल दें। और यहाँ इलायची ऐड कर दें। इलायची का थोड़ा सा पाउडर इस पानी में डाल देंगे और इसको 5-6 मिनट तक इसी तरह हम इसको खोलने देंगे। अब तेल गरम तेल आप तेल या घी से बनाएं। तो यहाँ मैं घी यूज कर रही हूँ, तो घी को मैं चढ़ा दी हूँ। अभी सीमा पाउडर को ले लेंगे एक प्लेट में और इसको अच्छी तरह से हम पाउडर कर लेंगे। आप इसको छान भी सकते हो और नहीं तो हाथ की सहायता से अगर जितने भी बॉल्स हैं इसको आप पाउडर कर सकते हैं। क्या होता है पाउडर पैकेट में रहते रहते थोड़ा ये जमने जैसे हो जाता है, तो हम अगर इसको थोड़ा खोलेंगे तो कहीं कहीं ये बॉल्स बने रहता है, तो हम इसको अच्छी तरह से मैश कर लेंगे और नहीं तो आप चलनी के साथ में इसको छान सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से हल्का हल्के हाथों से जितने भी जहाँ जहाँ लड्डू बने हैं इसको आप इसी तरह खोल दें।
अब इसमें एक कप दूध पड़ेगा। और मिक्स कैसे करते हैं आप एकदम ध्यान से देखना। तो देखिए थोड़ा थोड़ा दूध डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे। तो थोड़ा थोड़ा दूध दूध डाल के हम इसको मिलाएंगे और एकदम ताकत नहीं लगाएंगे, बिल्कुल भी ताकत नहीं लगाएंगे, सिर्फ हल्के हाथों से इसको मिक्स करेंगे। अगर हम इसको टाइट टाइट अगर इसका डो बनाते हैं तो आपका जो गुलाब जामुन है परफेक्ट नहीं बनेगा, सॉफ्ट भी नहीं बनेगा, वो हार्ड हो जाएगा और फूलेगा भी नहीं। तो इसको मिलाने का एक तरीका है कि सिर्फ हल्के हाथों से हमें मैश करना है और थोड़ा थोड़ा दूध डालना है, एक साथ नहीं डालना है। तो देखिए एक बार मैं दूध डाली थी, दूसरी बार दूध डाल दी हूँ और एकदम ताकत नहीं लगा रही हूँ, सिर्फ हल्के हाथों से इसको मैश कर रही हूँ। गुलाब जामुन सॉफ्ट बनाने का यही तरीका है। बहुत लोग बोलते हैं कि आपसे इतना अच्छा सॉफ्ट गुलाब जामुन कैसे बन जाता है और हमसे क्यों नहीं बनता है। तो तरीका अलग है, आप इसको जोर लगा के सानते हो, कस के सानते हो, ऐसा नहीं करना है। अगर गुलाब जामुन सॉफ्ट बनाना है तो हल्के हाथों से इसी तरह मैश करना है और फिर बची हुई दूध पूरे डाल दी। तो देखिए मैश हो गया। आपको लग रहा है कि ये अभी और इसमें पड़ेगा, बिल्कुल नहीं पड़ेगा, ये मैश हो गया। ये थोड़ा सा इसी तरह से रहता है ये इसका पाउडर, क्योंकि इसमें दूध पाउडर वाउडर सब रहता है मिक्स पाउडर में। तो बस इसको पूरा अच्छी तरह से हम नज़दीक कर लेंगे। तो ये मिक्स हो गए हैं। अब इसका लड्डू बनाएंगे हम। तो इसकी फिलिंग के लिए भी हम थोड़ा सा काजू और काजू में इलायची पाउडर डाल देंगे। आप चाहे तो पिस्ता, बादाम कुछ भी आप फिलिंग के लिए आप डाल सकते हैं। आपके पास जो है आप पिस्ता, बादाम, काजू सब डाल सकते हैं। पर मेरे पास काजू था तो काजू को मैं छोटे-छोटे पीस कर ली और उसमें मैं थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दी। तो अभी फेस्टिवल आ रहा है आ, दिवाली, तो आप दिवाली में बनाएं गुलाब जामुन घर पे। तो देखिए दोस्तों, अब अब थोड़ा सा हाथ में हम घी लगाएंगे और इस तरह से लड्डू बनाएंगे। तो इस, इस जो पैकेट में जितना रहता है उसमें फोर्टी गुलाब जामुन बनते हैं, पर मैं यहाँ फोर्टी नहीं, यहाँ इसका हम ट्वेंटी बनाएंगे। हम थोड़ा बड़ा साइज़ का बनाएंगे आज गुलाब जामुन। फोर्टी गुलाब जामुन के बदले मैं ट्वेंटी गुलाब जामुन बना रही हूँ इस पाउडर से। मेरा गुलाब जामुन का साइज़ थोड़ा बड़ा रहेगा।
तो देखिए हाथ पे थोड़ा थोड़ा सा आप घी लगाइए और इस तरह से लड्डू तैयार करिए। और ये और कुछ बातों का ध्यान रखना है दोस्तों कि जब हम गुलाब जामुन बना रहे हैं तभी आप इस पाउडर को मिक्स कीजिए। ये नहीं कि आप एक घंटा पहले ही पाउडर को मिक्स कर लिए, आधा घंटा पहले ही पाउडर को मिक्स कर लिए। अगर ऐसा करोगे तो आपका गुलाब जामुन एकदम अच्छा नहीं बनेगा और फट जाएगा। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से हल्के हाथों से हम बीच में थोड़ा सा दबाएंगे और यहाँ पे हम फिलिंग भरेंगे काजू का।
क्या है? बंद कर दे तो।
तो देखिए काजू है, सिर्फ मैं काजू इलायची ली हूँ, आप चाहे तो पिस्ता बादाम सब ले सकते हैं, खोआ भी रख सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मैं बंद कर दी हूँ और हल्के हाथों से इसको हम बॉल बना लेंगे। तो थोड़ा थोड़ा घी लगा के हाथ में आप इसका चिकना सा बॉल बना लीजिए। अब तेल गरम हो गया है और तेल को ज़्यादा गरम नहीं करना है, मीडियम में ही रखना है तेल को, एकदम स्लो में। अगर हाई रखेंगे तो सिर्फ जल जाएगा और पकेगा नहीं, अच्छा सा नहीं बनेगा। तो इसको एकदम स्लो ही आंच में हमें गुलाब जामुन तैयार करनी है, बनानी है। तो आंच मेरा बहुत ही स्लो था। और इसी तरह से चारों तरफ हल्के हाथों से हम इसको चलाते रहेंगे। और इसका कलर देखिए कितना मस्त आया है। अब इसी को थोड़ा सा आप और काला कर देंगे तो एक काला जामुन बन जाएगा। और हम इसको इस तरह से हम निकालेंगे तो एक गुलाब जामुन बन गया। तो इसको हम डायरेक्ट चाशनी में डाल देंगे। छान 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 के हम डायरेक्ट चाशनी में हम इसको डाल देंगे। और देखिए क्या साइज़ बना है। और ये चीज़ चाशनी के जाने के बाद इसका साइज़ और डबल हो जाएगा। तो और है मेरे पास बॉल, ट्वेंटी बॉल बनाई थी, सबको इसी तरह से मैं तल लूँगी एकदम स्लो आंच में। बिल्कुल भी आप पहले से तैयार करके मत रखिएगा, जब भी आपको बनाना है आप उसी वक्त उसको मिलाइए। cima powder या कोई भी आप पाउडर का गुलाब जामुन यूज करते हैं तो इसका यही तरीका है कि जब आप बना बनाओगे तभी आप उस पाउडर को मिक्स करना और तुरंत तुरंत बनाना, इसको बिल्कुल भी रेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए दोस्तों ये कितना अच्छा से कलर आ रहा है, एकदम स्लोली आंच में मैं इसको कर रही हूँ। अब इसको भी मैं चाशनी में डाल दूँगी। कलर देखिए मस्त कलर आया है। तो दोस्तों देखिए बहुत सुंदर सा कलर आया है। अब मैं इसको भी चाशनी में डाल दूँगी।
एक घंटा कम से कम हम इसे आधा घंटा आधा घंटा करीब से करीब एक घंटा आप इसमें रखिए ताकि इसके जो इतनी भी रस है इस गुलाब जामुन के अंदर चले जाए। तो देखिए बनके रेडी है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर देना। चैनल पर नहीं हो तो बेल आइकन के साथ प्रेस करना ताकि न्यू न्यू नोटिफिकेशन मिलते रहें, जो भी, भी मैं वीडियो डालूँ आप तक पहुँच जाए। तो मैं इसके ऊपर में पिस्ता बादाम को सजा रही हूँ। इसको थोड़ा सा पानी में भिगो दिए थे, छिलका निकाल के इसको काट काट दी हूँ पतला पतला और इसमें लगा दी हूँ। चलिए मैं इसको हम काट के भी दिखाएंगे कि कितनी सॉफ्ट बनी है। आपको कैसे पता चलेगा कि गुलाब जामुन सॉफ्ट बनी है या नहीं बनी है, तो मैं इसको आपको काट करके भी दिखाऊंगी। तो देखिए दोस्तों इसका साइज़ कितना मस्त आया है, बड़ा बड़ा, और खाने में भी बहुत ही टेस्टी और यम्मी। तो एक बॉल लेंगे और इसमें हम एक गुलाब जामुन डालेंगे और इसको कट करके दिखाएंगे कि कितना सॉफ्ट बना है गुलाब जामुन। देखिए दोस्तों जैसे मैं चम्मच डाली ये आराम से कट गया और इतना अच्छा बना है अंदर से, देखिए कितना मस्त लग रहा है। तो अच्छा है ना वीडियो, मिलते हैं अगले वीडियो में फिर से न्यू recipe के साथ। तब तक बाय बाय।